चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं C Language के अंतर्गत ऑपरेटर्स। ऑपरेटर्स होते क्या है, इसके पहले हमने बहुत सारे एग्जाम्पल इसके बारे में समझ ली हैं, परंतु ऑपरेटर्स क्या होते हैं वो हमने अभी नहीं देखे हैं। तो देखिए टोकन्स, सी टोकन्स के अंतर्गत ये सबसे महत्वपूर्ण पार्ट्स है जिसके अंतर्गत हम बहुत सारे ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ेंगे। तो ऑपरेटर होते क्या है, तो देखिए जब हम वेरिएबल लेते हैं तो वेरिएबल कैसे लेते हैं, ऐसे इंट करके हम ले लेते हैं ए बी सी, ठीक है। ये चीज़ तो आपने देखा होगा, ए बी सी हमने एक वेरि-, तीन वेरिएबल लिए। अब इनमें हम कैलकुलेशन कराना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, ए में हम टेन स्टोर करा देते हैं, बी में हमने ट्वेंटी स्टोर करा दिए और सी में हमने ए प्लस बी करा दिए, ठीक है। अब यहाँ देखिए ध्यान से, जब ये टेन है, ये टेन क्या कर रहा है, ये टेन जो है यहाँ पे आ रहा है, किसकी सहायता से, इक्वल की सहायता से। तो ये जो है ये इक्वल क्या है, ये असाइनमेंट ऑपरेटर है, ठीक है, असाइनमेंट ऑपरेटर है। यहाँ भी इक्वल क्या कर रहा है, ट्वेंटी को बी में ला रहा है। पर यहाँ पे आप देखिए ए और बी जो है दोनों जोड़ रहा है, यानी कि एक एडिशन आपको दिख रहा है, यानी कि दोनों को जोड़ने का काम कौन कर रहा है, एडिशन यानी प्लस। और जो आउटपुट आएगा इसका वो इक्वल होकर कहाँ चला जा रहा है, यानी कि असाइन होकर कहाँ चला जा रहा है, सी में। तो सिंपल आप समझ लीजिए जो ए है, बी है, सी है, ये क्या कहलाएंगे, ये कहलाएंगे ऑपरेंड्स, ठीक है। अब ऑपरेंड में जो वर्क करता है, यानी कि ऑपरेंड को कैलकुलेट करना है, यानी कि हम सिंपल अगर बोलें तो मैनिपुलेशन करना, मैनिपुलेशन करना किसका काम होता है, ऑपरेटर्स का। तो हम सिंपल अगर डेफिनेशन बोलें तो ऑपरेटर ऐसे सिंबल होते हैं जो किसी टास्क को परफॉर्म करते हैं। तो सिंपल अगर बोला जाए तो ए बी को दोनों को प्लस करना है और प्लस करके सी में लाना है, तो क्या यहाँ पे काम कर रहा है, ऑपरेटर। तो ऑपरेटर जो है ऑपरेंड में क्या करते हैं, कैलकुलेशन, यानी कि ऑपरेंड में अगर कोई कोई टास्क को परफॉर्म करना है प्लस माइनस इंटू डिवाइड, तो हमको किसकी ज़रूरत पड़ती है, ऑपरेटर्स की। तो ऑपरेटर हम सिंपल समझे तो एक सिंबल होते हैं जो किसी टास्क को परफॉर्म करते हैं। तो चलिए विस्तार से जान लेते हैं ऑपरेटर्स के बारे में। यहाँ देखिए ऑपरेटर्स एक तरह के सिंबल होते हैं, जैसे कि मैंने बताया plus minus into divide, specific अगर देखें तो मैथमेटिकल और लॉजिकल कंप्यूटेशन जो कैलकुलेशन होती है उनको करने में हमारी हेल्प करते हैं। दूसरे शब्दों में हम कहें तो ऑपरेटर ऑपरेंड्स को ऑपरेट करते हैं। ऑपरेंड्स मैंने बताया ए बी सी या जो भी होते हैं वो ऑपरेंड्स कहलाते हैं। और ऑपरेटर और ऑपरेंड्स मिलकर क्या बनती है, ये बनती है एक्सप्रेशन। तो एक्सप्रेशन हम बोलें तो एक मीनिंगफुल एक लाइन, सिंपल एक, एक लाइन को हम क्या बोलेंगे, एक्सप्रेशन, जो कि ऑपरेंट और ऑपरेटर से मिलकर बनती है। जैसे हम देख सकते हैं z बराबर क्या है, x प्लस वाई, यानी कि x प्लस वाई जो टोटल हुआ और टोटल होकर कहाँ चला गया, y में, यानी कि ये क्या है, मीनिंगफुल एक लाइन है, एक, एक इक्वेशन यानी कि एक्सप्रेशन है, ठीक है, जो कि ऑपरेटर और ऑपरेंट से मिलकर बनी है। तो प्लस ऑपरेटर क्या कर रहा है, एडिशन के रूप में जाना जाता है, जो ए और बी को दोनों को जोड़ रहा है और कहाँ लेकर जा रहा है, जेड में, ठीक है। इसके अलावा ऑपरेटर का यूज़ प्रोग्राम में डाटा और वेरिएबल में मैनिपुलेशन करने के लिए, उनको जोड़ घटाना, ये सारी चीज़ों को मेंटेन करने के लिए ऑपरेटर का यूज़ किया जाता है।
जब ऑपरेटर बहुत सारे काम करता है तो कौन-कौन से काम करता है उसके हिसाब से अलग-अलग कैटेगरी में यहाँ डिवाइड किया गया है ऑपरेटर्स को, जो कि हम विस्तार से जानने वाले हैं। जैसे कि पहले ऑपरेटर में Arithmetic Operator देखने को मिलते हैं, जिसमें जोड़ घटाना से संबंधित सारे काम, जैसे देखिए यहाँ प्लस है, माइनस है, इंटू है, डिवाइड है, मॉड्यूलस है, प्लस प्लस है, माइनस माइनस है। यानी कि यहाँ पे आपको दो प्रकार के ऑपरेटर देखने को मिलेंगे। एक तो मिलेगा Unary Operator, ठीक है, एक मिलेगा Binary Operator, ठीक है, एक मिलेगा Binary Operator. तो ये दो प्रकार के ऑपरेटर कहाँ देखने को मिलेंगे? Arithmetic Operator में, ठीक है। इसके अलावा हम देखें तो रिलेशनल ऑपरेटर, दो एक मतलब एक से अधिक, यानी दो या दो से अधिक जो ऑपरेंड है उसमें रिलेशनशिप बताने का काम करते हैं। जैसे equal to double assignment operator यहाँ देखने को मिल रहा है, greater than equal to, less than equal to, इस प्रकार के नॉट इक्वल टू, ये सब क्या कहलाएंगे? रिलेशनल ऑपरेटर। संबंध बताते एक ऑपरेटर मतलब एक वेरिएबल का दूसरे वेरिएबल से। फिर देखेंगे लॉजिकल ऑपरेटर। तो लॉजिकल ऑपरेटर क्या करते हैं, ये जो होते हैं तीन प्रकार के हम देखेंगे। एक तो होते हैं एंड, जैसे हम यहाँ देख सकते हैं, एक होते हैं और, ठीक है, और एक होता है नॉट। तो तीन यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा। जैसे हम बात करें तो एंड और नॉट, ठीक है, एंड हम इस प्रकार देखते हैं, एक्सेल में हम देखे होंगे एंड और और नॉट। इसी का सिंबॉलिक फॉर्म में हमको देखने को मिलता है ऑपरेटर। जैसे कि आप एंड यहाँ देख सकते हैं, और ये हो गया, और एंड ये हो, मतलब नॉट ये हो गया। फिर होते हैं बिटवाइज ऑपरेटर। बिटवाइज ऑपरेटर तो हम उदाहरण के रूप में यहाँ देखेंगे नहीं, बाकी बिटवाइज ऑपरेटर में आप देख सकते हैं, देखिए एम परसेंट, देखिए, और यहाँ पे आप देखिए दे इस प्रकार के जो ऑपरेटर है वो बिटवाइज ऑपरेटर की श्रेणी में आते हैं। फिर हम देखेंगे असाइनमेंट ऑपरेटर। तो असाइनमेंट ऑपरेटर जैसे मैंने बताया था असाइन करना अभी इसके पहले, ठीक है, तो असाइनमेंट पे आपका सिंपल असाइनमेंट ऑपरेटर आता है, plus assignment, minus minus assignment operator आ जाता है, ठीक है। इसके अलावा into assignment, modulus, and assignment operator आ जाता है। तो ये सारे जो है असाइनमेंट ऑपरेटर की श्रेणी में आते हैं, जो कि लेफ्ट साइड राइट साइड की वैल्यू को लेफ्ट साइड में ट्रांसफ़र करने का काम करते हैं। फिर कुछ अदर ऑपरेटर होते हैं, जैसे कि साइज ऑफ ऑपरेटर है, ये अलग जो ऑपरेटर होते हैं जैसे कंडीशनल ऑपरेटर हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो चलिए एक एक करके सारे ऑपरेटर के बारे में हम डिस्कस करते हैं और साथ ही साथ उनके एग्जाम्पल के बारे में भी हम यहाँ पे विस्तार से जानेंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल हम हल करके चलेंगे तो आपको सारी चीज़ें यहाँ समझ में आते रहेगी। इसके अलावा जो भी एग्जाम्पल मैं हल करा रहा हूँ उनकी आपको सोर्स फाइल सोर्स फाइल यदि चाहिए तो मैं उसको जो है कंप्लीट जब वीडियो आएगा तो उसमें आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पे मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप सारे सोर्स कोड को डाउनलोड कर सकते हैं और अपने जो कंप्यूटर है उसमें आप रन करा कर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले ऑपरेटर देखने को मिलेंगे Arithmetic Operator. Arithmetic operators जैसे कि नाम से पता है प्लस माइनस इंटू डिवाइड, यानी मैथमेटिकल से रिलेटेड गणनाएं यहाँ पे करने देखने को मिलती है, तो उनको हम बोलेंगे Arithmetic Operator. अब यहाँ देखिए C Language में Arithmetic Operator का यूज़ अर्थमेटिक और मैथमेटिकल ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए किया जाता है, जैसे कि एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। जैसे एडिशन के लिए प्लस ऑपरेटर का उपयोग किया जाता है। दो ऑपरेंड्स को आपस में ऐड करता है, दो ऑपरेंड्स में से आपस में से जो है अंतर निकाल कर लाता है, यानी कि राइट साइड की वैल्यू से जो है लेफ्ट साइड, मतलब लेफ्ट साइड की वैल्यू को लेफ्ट साइड की वैल्यू से राइट साइड की वैल्यू को घटा देता है, ठीक है। इसके अलावा इंटू हम देखें यानी कि मल्टीप्लिकेशन बोलते हैं, तो ये जो है दो ऑपरेंड्स को मल्टीप्लाई करता है। फिर डिवीज़न, तो ये डिवाइड करने का काम करता है। फिर मॉड्यूलस, ये रिमाइंडर निकालने का काम करता है। तो ये हमको यहाँ देखने को मिलता है, ये सारे जो है अर्थमेटिक ऑपरेटर की श्रेणी में आते हैं। अब इनमें भी दो सब कैटेगरी देखने को मिलती है, जिसमें आ जाती है एक यूनरी ऑपरेटर आ जाते हैं और एक आ जाता है बाइनरी ऑपरेटर। तो यूनरी ऑपरेटर की अगर बात करें तो जैसे ऑपरेंड आपको पता ना, ऑपरेंड क्या होते हैं, ए बी सी, ये क्या है, ये वेरिएबल जो होते हैं सिंपल रूप से अगर बोले तो इनको ऑपरेंड बोलते हैं। तो अगर किसी एक ऑपरेंड के साथ में काम करता है कोई ऑपरेटर, तो सिंपल सी बात है वो क्या कहलाएगा, यूनरी ऑपरेटर। और जो दो ऑपरेंड के साथ मिलकर काम करता है उसे बोलेंगे बाइनरी ऑपरेटर, ठीक है। तो दोनों के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं यूनरी ऑपरेटर। तो यूनरी ऑपरेटर में आपको देखने को मिलता है पहले इंक्रीमेंट ऑपरेटर, ठीक है। तो इंक्रीमेंट ऑपरेटर जैसे देखिए ये प्लस प्लस को हम इंक्रीमेंट ऑपरेटर बोलते हैं और माइनस माइनस को डिक्रीमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। अब ये प्लस प्लस जो इंक्रीमेंट ऑपरेटर है वो भी दो श्रेणी में होता है। दो श्रेणी कैसे, एक तो प्री होता है और एक होता है पोस्ट, ठीक है। उसी प्रकार डिक्रीमेंट ऑपरेटर भी प्री डिक्रीमेंट होता है और पोस्ट डिक्रीमेंट होता है। चलिए दोनों के बारे में जान लेते हैं। तो इंक्रीमेंट ऑपरेटर हम देखते हैं। इंक्रीमेंट ऑपरेटर ऐसे ऑपरेटर होते हैं जो किसी वेरिएबल के साथ यूज़ करने पर उस वेरिएबल की वैल्यू को एक बढ़ा देते हैं। नाम से स्पष्ट है, इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट मतलब प्लस प्लस। जैसे हमने लगाया एक्स प्लस प्लस, तो इसका मतलब है कि एक्स में अगर टेन है तो मतलब क्या हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार अगर हम एक्स माइनस माइनस कर देते हैं तो एक्स में अगर टेन है तो वो नाइन हो जाएगा। तो यहाँ भी बात करें हम इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट की बात बाद में करेंगे। मान लीजिए हमने इंट डाटा टाइप द्वारा कोई वेरिएबल x बनाया, उसमें वैल्यू फाइव रखे। अगर हम वेरिएबल x में इंक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज़ करते हैं तो वो वैल्यू बढ़कर कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी, जैसे कि हमने अभी बात किए थे। अब यहाँ एग्जाम्पल में समझाता हूँ आपको। एग्जाम्पल में देखिए हैश यानी कि प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव के साथ में इंक्लूड लिया गया है, फिर S T D I O dot H लिया गया है हेडर फाइल, तो ये तो आपको पता है, बार बार हम यूज़ करते हैं, ये लेना ही पड़ेगा। और अगर हम turbo C plus plus use कर रहे हैं, टर्बो सी प्लस प्लस अगर यूज़ कर रहे हैं तो इसके लिए हमको जो है कॉन आई ओ डॉट एच भी लेना पड़ेगा, कॉन आई ओ डॉट एच भी यहाँ पे लेना पड़ेगा। परंतु हम यहाँ पे जो आई डी ई यूज़ कर रहे हैं वो देव सी प्लस प्लस यूज़ कर रहा है। इसके अलावा आप कोड ब्लॉक भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कोड ब्लॉक में भी आपको ये जो है कॉन आई ओ डॉट एच नहीं लेना पड़ेगा, ये कंसोल वाली होती है, यानी कि हम टर्बो सी प्लस प्लस में कंसोल का यूज़ करते हैं, इसलिए वहाँ पर कॉन आई ओ डॉट एच लेना पड़ता है। अब वॉइड एक डेटा टाइप है, वो भी आपको पता चल गया।
मेन क्या है, मेन एक फंक्शन है जो कि प्रोग्राम का द्वार होता है और यहीं से कंपाइलर रन होना चालू होता है, ठीक है। इसके अलावा हम देखें करली ब्रैकेट स्टार्ट करें एंड करें, ये जो होता है कंप्लीट बॉडी होती है मेन फंक्शन की, ठीक। अब यहाँ इंट करके हमने x लिए और x को हमने दे दिए फाइव, यानी कि फाइव कहाँ चला गया, x में। इसके अलावा हमने प्रिंट एफ करके ले लिए, before using increment operator the value of x is, ये तो सेम टू सेम हो गया, प्रिंट करा देगा। और मॉड्यूल डी किसके लिए है, ये लिया है फॉर्मेट स्पेसिफायर, यानी कि जो भी वैल्यू है वो इंटीजर के फॉर्म में कन्वर्ट होकर जा रही है, यानी कि इंटीजर प्रिंट कराना है तो हमको मॉड्यूल डी लेना पड़ेगा, यदि हमको फ्लोट प्रिंट कराना है तो हमको मॉड्यूल एफ लेना पड़ेगा। ये चीज़ हम पहले देख चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए x की वैल्यू यहाँ प्रिंट हो गई कितनी, फाइव। अब दूसरी बार में प्लस प्लस एक्स लिया गया, यानी कि प्री, देखिए प्री इंक्रीमेंट ऑपरेटर हमने यूज़ किए हैं, तो x में फाइव था तो प्लस प्लस कर दिया गया, यानी कि कितना हो गया, x प्लस फाइव वन हो जाएगा, समझो क्या हो जाएगा सिक्स। तो जब हम नेक्स्ट टाइम प्रिंट एफ करके आफ्टर यूजिंग, ये देखिए स्लैश एन लगा एस्केप सीक्वेंस के लिए, डबल कोट तो हमको लगाना ही पड़ेगा, डबल कोट यहाँ भी लगाना पड़ेगा और कॉमा लगा के हमने एक्स लिखे, बीच में हमने आप, हमने लिख दी आफ्टर यूजिंग इंक्रीमेंट ऑपरेटर और किसकी वैल्यू एक्स की, और मॉड्यूल डी आपको पता चल गया क्यों। तो पहली बार जब प्रिंट करेगा फाइव, दूसरी बार में एक्स में जो है प्लस प्लस यानी कि एक प्लस हो गया यानी कि सिक्स हो गया, तो दूसरी बार की वैल्यू क्या हो जाएगी, पहली बार की फाइव और दूसरी बार की सिक्स हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको रन करा के भी देख सकते हैं। हमारे पास में जो है यहाँ अगर देखें तो हमको ऑपरेटर के अंतर्गत हमने जो है सारे जो बनाकर रख लिए, तो Unary Operator हम यहाँ पे ओपन करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे प्रोग्राम लिख कर रखा हूँ, include S T D I O dot H, void main लिए, इंट करके एक्स लिए फाइव, और जो है पहले हमने प्रिंट कर दी एक्स की वैल्यू और बाद में जब प्लस प्लस कराए यानी कि प्री इंक्रीमेंट ऑपरेटर और बाद में उसको प्रिंट कराए, दोनों में अंतर देखते हैं। चलिए एग्जीक्यूट करते हैं, कंपाइल एंड रन। यहाँ देखिए पहले वाले में प्रिंट हो रहा फाइव और दूसरी बार दूसरे वाले में जो इंक्रीमेंट कर दिया गया है तो सिक्स प्रिंट हो रहा है। तो सिंपल सी बात आप समझ सकते हैं इसको क्या है, ये ये जो है प्री इंक्रीमेंट ऑपरेटर है। इसके अलावा आप यहाँ देख सकते हैं, चलिए इसको हम रन करते हैं ये वाले को। यहाँ आप देखा देखते हैं, देखिए दो चीज़ तो हमने सेम टू सेम ले लिए, फिर इंट करके एक्स लिए हैं और एक्स में फाइव दे दिए, फिर इंट करके बाय लिए, बाय में कोई भी वैल्यू नहीं आई है, परंतु आप देखिए ध्यान से बाय में हमने क्या लिए हैं, बाय में y equal to plus plus करके मतलब इंक्रीमेंट किया गया है एक्स में। अब एक्स में क्या था फाइव प्लस प्लस किया गया यानी कि क्या हो गया सिक्स। अब बाय में क्या चला गया, बाय में चला गया आपका सिक्स चला गया और प्रिंट करा हमने, प्रिंट करा है तो दो बार मॉड्यूल डी ली है, देखिए दो बार मॉड्यूल डी ली यानी कि एक्स के लिए लिए हैं और एक बाय के लिए। जब एक्स की वैल्यू प्रिंट होगी तो फाइव प्रिंट होगी और जब बाय की वैल्यू प्रिंट होगी तो मतलब क्या होगी, सिक्स होगी। तो चलिए इसको भी हम रन करा के देख लेते हैं। देखिए एक्स की वैल्यू यहाँ फाइव यहाँ आ गई, देखिए एक मिनट, यहाँ देखिए हमने x की वैल्यू कब प्रिंट कराया ये ध्यान से देखिए पहले, ठीक है। X की वैल्यू हमने प्रिंट कराया है प्लस प्लस होने के बाद, यानी कि इसकी वैल्यू भी आपकी एक बढ़कर मिल रही है। क्यों? क्योंकि प्री इंक्रीमेंट लगा है। वो जो है इसके पहले वाले एग्जाम्पल में जो है बाद में देखिए पहले यहाँ पे प्रिंट कराया गया था और बाद में प्लस कराया गया, इसलिए पाँच पाँच फाइव था, और यहाँ पे पहले ही प्लस करा लिया गया है। और देखिए बाय में भी सिक्स चला गया और एक्स में भी सिक्स हो गया, इसका मतलब है कि एक्स में भी सिक्स आएगा और बाय में भी सिक्स आएगा। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए फिर से आप, ये देखिए एक्स की वैल्यू भी क्या आ रही है, सिक्स आ रही, और वाई की वैल्यू भी सिक्स आ रही। इसका मतलब है कि जो प्लस प्लस है वो एक्स के पहले लगे हैं, यानी कि प्री इंक्रीमेंट। देखिए यहाँ ध्यान से देखिए कमेंट में लिखा है प्री इंक्रीमेंट ऑपरेटर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं इसके नीचे, फिर हम थ्योरी में चलेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ देखते हैं हम, देखिए x की वैल्यू अभी क्या है, फाइव है, और इंट y लिए x y में हमने दे दी है x प्लस प्लस। अब ये देखिए ये पोस्ट इंक्रीमेंट लगा है, इसका मतलब है कि x में अभी भी फाइव है, परंतु जब हम y में भेज रहे हैं तो देखिए y में क्या भेज रहे हैं, y में अभी x की वैल्यू भेज रहे हैं, परंतु x में अभी फाइव है। तो अब रन करके देखें इसको तो हमको देखने को क्या मिलता है, यहाँ पे देखिए जब x का वैल्यू, x की वैल्यू प्रिंट होती है तो सिक्स आ जाती है और y की वैल्यू क्या हो जाती है, फाइव आ जाती है। अब यहाँ ध्यान से देखिए जब x था तो x चला गया, पर बाद में ये प्लस प्लस हो गया है, इसका मतलब है कि x में सिक्स हो गया है, परंतु y में जब जा रहा था वो फाइव था। तो ये क्या है, ये पोस्ट इंक्रीमेंट है, बाद में इंक्रीमेंट कर रहा है, पहले तो ट्रांसफर हो गया और फिर बाद में इंक्रीमेंट हो रहा। तो आउटपुट हमारा क्या देखने को मिलता है, आउटपुट देखने को मिलता है कि x की वैल्यू तो सिक्स हो गई थी, परंतु भेजने के पहले क्या थी, देखिए भेजते समय ये फाइव थी और भेजने के बाद जो है सिक्स हो गई, यानी कि एक इंक्रीमेंट कर लिया गया है, पोस्ट इंक्रीमेंट। यहाँ देखिए post increment operator result, value x की आ रही सिक्स और वैल्यू वाई की आ रही है फाइव आ रही, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा किसका, प्लस प्लस ऑपरेटर, मतलब इंक्रीमेंट ऑपरेटर। अब हम इसी प्रकार जो है डिक्रीमेंट ऑपरेटर भी देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे जो है हम चलते हैं और यूनरी ऑपरेटर का दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ माइनस माइनस हो रही है, ठीक है। अब यहाँ देखिए जैसे वहाँ प्लस प्लस हो रहा था, जैसे यहाँ x की वैल्यू हमने के लिए फाइव और बाय हमने ब्लैंक ले लिए, तो यहाँ प्री डिक्रीमेंट पहले ही घटा दिया गया। पहले ही घटा दिया गया का मतलब क्या है कि घटाने के बाद यहाँ ट्रांसफ़र किया गया है, तो जो बाई एक्स की वैल्यू होगी वो भी बाई की वैल्यू होगी, यानी कि दोनों की वैल्यू बराबर बराबर देखने को मिलेगी। तो दोनों की वैल्यू हमको देखने को मिलेगी, एक्स की वैल्यू फोर और वाई की वैल्यू फोर। क्यों? क्योंकि प्री डिक्रीमेंट करा गया है। प्री डिक्रीमेंट का मतलब ये देखिए पहले ही एक घटा दिया गया है और घटाने के बाद बाय में ले जा लिया गया है। इसका मतलब है कि एक्स में तो चार बचा था, चार कहाँ चला गया, बाय में भी, दोनों की वैल्यू क्या आ रही चार चार। चलिए यहाँ पे हम देखते हैं इसका एक और एग्जाम्पल जो हमको देखने को मिल रहा है पोस्ट डिक्रीमेंट, मतलब बाद में ये क्या करेगा, घटाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए यहाँ देखिए x की वैल्यू घटने के पहले ही बाय में पहुँच गई थी, जैसे वहाँ पे पहुँची थी प्लस प्लस में, तो फाइव बचा हुआ और भेजने के बाद जो है इसका एक वैल्यू घट गया, मतलब एक घट गया है, तो इसका मतलब है x में फोर बचा। तो अभी x में फाइव है, अब बाय में क्या है, कुछ भी नहीं, तो x में जो था फाइव वो कहाँ चला गया, बाय में, और जाने के बाद एक माइनस हो गया, यानी कि पोस्ट डिक्रीमेंट हुआ, तो x की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, फोर, क्योंकि घट गई है, और घटने से पहले क्या हो गई थी, घटने से पहले बाय में चली गई, यानी कि क्या हो जाएगी, फाइव। तो यहाँ पे हमको देखने मिलता है ये पोस्ट डिक्रीमेंट ऑपरेटर देखने को मिलता है, पोस्ट मतलब बाद में घटाने का काम कर रहा है। तो चलिए यहाँ पे हम जो है क्या करते हैं, पीपीटी में चलते हैं हमारी। तो यहाँ देखिए ये तो ये समझ में आ गया हमको, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, ये वाला एग्जांपल। इसके बाद जब इंक्रीमेंट, जब हम इंक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज़ वेरिएबल नाम से पहले करते हैं तो इसे क्या बोलते हैं हम, प्री इंक्रीमेंट ऑपरेटर बोलते हैं, ये हमने देख चुके हैं। और जब इसका यूज़ वेरिएबल नाम के बाद करते हैं तो मतलब क्या है कि पोस्ट इंक्रीमेंट ऑपरेटर बोलते हैं। अब यहाँ देखिए ये तो हेडर फाइल हो गई, ये मेन फंक्शन हो गया, इंट में एक्स लिए थे, ये हमने रन करा के देख लिए, बाय लिए, और बाय में हमने क्या दे दी है, बाय में हमने दे दी है एक्स। अब एक्स कब दी है, प्री इंक्रीमेंट, तो एक बढ़ाकर यहाँ पे दे दिया गया है और एक यहाँ पे भी बढ़ गया, यानी कि दोनों में क्या हो जाएगा, छः और छः, तो दोनों का आउटपुट हमको देखने को मिला था छः छः, ठीक है। इसके बाद हमने देखिए पोस्ट इंक्रीमेंट ली, यानी कि बाद में, पहले तो यहाँ पे चला गया, यानी कि क्या हो गया, एक्स में क्या था फाइव, बाद में बढ़ गया है, यानी कि बाई की वैल्यू क्या हो जाएगी फाइव और एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी सिक्स। तो इसका आउटपुट क्या आया था हमारा, एक्स की वैल्यू आ गई थी सिक्स क्योंकि बढ़ गई है यहाँ पे, और वाई की वैल्यू आ गई थी फाइव क्योंकि पहले ही ट्रांसफ़र कर दी गई है। इसके बाद डिक्रीमेंट यानी कि घटाने का काम करता, माइनस माइनस जैसे हम बोलते हैं डिक्रीमेंट ऑपरेटर। अब डिक्रीमेंट ऑपरेटर ऐसे ऑपरेटर होते हैं जो किसी वेरिएबल के साथ यूज़ करने पर उस वेरिएबल की वैल्यू को एक घटा देते हैं। और डिक्रीमेंट ऑपरेटर को भी हम इंक्रीमेंट ऑपरेटर की तरह ही दो प्रकार से यूज़ कर सकते हैं, यानी कि पहला जो है प्री डिक्रीमेंट और दूसरा जो है पोस्ट डिक्रीमेंट, ठीक है। तो चलिए यहाँ देखते हैं, हेडर फाइल मेन फंक्शन ले लिए, फिर हमने इंट के बराबर में एक्स लिए और बाय ले लिए। अब बाय में क्या चला गया देखिए, यहाँ देखिए माइनस माइनस हो गया, यानी कि क्या हो जाएगा, एक माइनस होकर यहाँ कहाँ चला जाएगा, चार, चार यहाँ चला जाएगा और इसके अंदर भी चार बचा, तो आंसर क्या आने वाला दोनों का, देखिए एक्स और वाई का चार और चार, ठीक है। तो ये आउटपुट हमको देखने को मिला। इसके अलावा हेडर फाइल हमने ले लिए, मेन फंक्शन, फिर हमने इंट एक्स लिए हैं और एक्स में फाइव दे दी, वाई की वैल्यू कुछ नहीं। अब एक्स की वैल्यू कहाँ चली गई है, देखिए घटी बाद में है, एक्स की वैल्यू पहले कहाँ चली गई, वाई में, यानी कि फाइव चला गया, और घटने के बाद क्या बचा यहाँ पे चार, तो फाइव किसका जाएगा, फाइव आ जाएगा वाई का, और एक्स का कितना जाएगा फोर। तो यहाँ देख सकते हैं एक्स की वैल्यू फोर आ गई और वाई की वैल्यू फाइव आ गई, ठीक है। तो ये हो गए हमारे क्या इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर जो कि Arithmetic Operator के अंतर्गत आते हैं, Unary Operator कहलाते हैं। और Unary Operator में दो प्रकार से देखें, एक तो प्लस प्लस और एक माइनस माइनस। इसमें भी दो प्रकार हमने देखे, एक तो प्री देखें और एक तो देखें पोस्ट। और यहाँ पे भी हमने एक प्री देखें और एक देखें पोस्ट। ठीक है, आई होप ये चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। आप एग्जाम्पल बना बना कर देख सकते हैं और अलग अलग प्रकार के भी बनते हैं। हम जब पूरा ट्यूटोरियल हमारा ख़त्म हो जाएगा तो हम फॉर लूप के अंतर्गत कुछ पिरामिड बनाकर देखेंगे और विभिन्न प्रकार के जो एक्सरसाइज है वो हम करेंगे ताकि हमारे सारे कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए आप देखिए, एक हमने Unary Operator देखे थे, अब देखते हैं Binary Operator। अब Binary Operator जो होते हैं दो ऑपरेंड के साथ में काम करते हैं। दो ऑपरेंड मतलब ए बी को दोनों को जोड़कर वहाँ मतलब सामने भेजेंगे, तो इसका मतलब क्या है, Binary Operator। एक और होते हैं, एक और कौन से होते हैं, टर्नरी ऑपरेटर। अब टर्नरी ऑपरेटर की अगर मैं बात करूं तो टर्नरी ऑपरेटर क्या होते हैं, जो तीन तीन ऑपरेंड्स के साथ में काम करते हैं, तो उनको भी हम आगे चलकर देखने वाले हैं। चलिए, ऐसे ऑपरेटर जिनकी ऑपरेशन जो है परफॉर्म करने के लिए दो ऑपरेंड्स की ज़रूरत होती है, ठीक है, जो क्या कहलाते हैं, Binary Operator कहलाते हैं। इसके अंतर्गत हमको plus, minus, into, divide, modulus, ये सारे जो है ऑपरेटर देखने को मिलते हैं। प्लस को हम एडिशन ऑपरेटर कहते हैं, माइनस को हम सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर कहते हैं, इंटू यानी जो स्टार है उसको मल्टीप्लिकेशन कहते हैं, डिवाइड को हम डिवीजन ऑपरेटर कहते हैं, मॉड्यूलस को यहाँ देखिए प्रतिशत को मॉड्यूलस ऑपरेटर बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए एडिशन की अगर बात करें तो ये दो है, दो ऑपरेंड्स को जोड़ने का काम करता है, जैसे कि ए और बी। इसके अलावा सब्सट्रैक्शन जो है दो ऑपरेंड्स में से अंतर बताने का काम करता है, यानी कि ए माइनस बी। मल्टीप्लिकेशन दो ऑपरेंड्स को आपस में गुणा करता है, यानी कि ए स्टार बी, यानी कि ए जो है एस्टिस बोलते हैं इसको, या फिर मल्टीप्लिकेशन हम बोल सकते हैं इनटू। फिर इसका डिवीजन, डिवीजन जो स्लैश का काम करता है, यानी कि दोनों में से जो है डिवाइड करता है, पहले वाले से मतलब जो है दूसरे वाले से पहले वाले को डिवाइड करता है। इसके अलावा मॉड्यूलस ऑपरेटर जो होता है प्रतिशत यानी रिमाइंडर निकालने का काम करता है, ठीक है, रिमाइंडर मतलब शेषफल निकालने का काम करता है। तो चलिए एग्जाम्पल यहाँ समझ लेते हैं, फिर हम रन करके देखेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए हम यहाँ पे देखें तो एक हेडर फाइल ली गई है, include include S T D I O dot H. उसके अलावा वॉइड मेन करके हमने फंक्शन ली है। फिर यहाँ करली ब्रैकेट स्टार्ट करें और करली ब्रैकेट यहाँ पे एंड हुआ, यानी कि अंदर पूरी क्या लिखी है, पूरी बॉडी लिखी है मेन फंक्शन की। हमने तीन वेरिएबल लिए, इंट, इंट मतलब इंट डेटा टाइप प्रकार के जो है ए बी सी लिए, और यूज़र से दो वैल्यू एंटर कराए हैं। ठीक है, देखिए यहाँ लिखा प्रिंट एफ करके एंटर टू नंबर्स और स्लैश एन लगाया, यानी कि लाइन ब्रेक होगी, न्यू लाइन में आएगा। स्कैन एफ करा, जो दो नंबर इनपुट किए जाएंगे मॉड्यूल डी, मॉड्यूल डी लिए हैं, मतलब दो नंबर है इसलिए मॉड्यूल डी दो बार लिए। और देखिए डबल कोट के अंदर लेते हैं और कॉमा लगा के हमने लिए हैं एम परसेंट ए, मतलब पहली वैल्यू कहाँ जाएगी, जो मॉड्यूल डी है उसमें चला जाएगा, और दूसरी वाली वैल्यू मॉड्यूल मतलब जो मॉड्यूल डी है बी में चली जाएगी, और इनपुट के लिए हमने एम परसेंट लेना हुआ। ठीक है, अब देखिए दो वैल्यू जो एंटर हुई है, सी हमने वेरिएबल ली है, सी में हमने ले जा ली है A plus B, A plus B मतलब जोड़ कहाँ चला जाए सी में, और सी को प्रिंट कर दे।
जब यहाँ प्रिंट एफ किया जाएगा तो addition of A plus B is module D तो लेना ही पड़ता है। अब कॉमा आउटपुट के समय हमको एम परसेंट लेने की जरूरत नहीं है, नॉर्मल हमने कॉमा लगा के सी ले ली। उसके अलावा दूसरी लाइन हमने लिखी ए मतलब सी बराबर ए माइनस बी, सी में अंतर चला गया दोनों का, और फिर यहाँ पे देखिए सी को हमने प्रिंट करा दिए, अंदर जो भी लिखना हम लिख सकते हैं, और स्लैश एन लगा है लाइन ब्रेक करने के लिए। फिर सी बराबर ए इंटू बी कर दिए और मल्टीप्लिकेशन हमने प्रिंट कराया सी में। फिर सी बराबर ए डिवाइड बी कर दिए और डिवीज़न हमने प्रिंट कर दिए सी। सी बराबर ए मॉड्यूल बी करें, यानी कि यहाँ पे हम रिमाइंडर देख सकते हैं। तो जब हम कोई नंबर इनपुट कराते हैं, जैसे मान लीजिए टेन और फाइव हमने कराया है, तो उसका आउटपुट देखें उसके अनुसार, तो यहाँ देखिए जोड़ा जाएगा फिफ्टीन, माइनस करना है तो कितना जाएगा फाइव, इंटू करना है तो क्या हो जाएगा टेन इंटू फाइव यानी फिफ्टी हो जाएगा, दोनों का भाग यानी कि भाग देना है तो दो आ जाएगा, रिमाइंडर जीरो निकलेगा। चलिए इसको हम जो है रन करा के देखते हैं। तो यहाँ देखिए हमने जो है ऑपरेटर करके एक बाइनरी ऑपरेटर भी यहाँ पे यूज़ किए होंगे, ठीक है। यहाँ पे ऑपरेटर के अंतर्गत हम देख लेते हैं, जैसे ये देखिए ऑपरेटर बाइनरी करके हमने यहाँ पे ली है एग्जांपल। तो आप देख सकते हैं एक हेडर फाइल ली है S T D I dot H, void main करके हमने ले ली यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा तीन वेरिएबल ली हैं ए बी सी, और दो नंबर हम यहाँ पे देखिए दो यूज़र से दो वैल्यू एंटर करा रहे हैं, स्लैश एन मतलब लाइन न्यू लाइन में जाएगा, और दो नंबर जो इनपुट कराए जाएंगे वो मॉड्यूल डी लगाए दो बार हमने, और दोनों को एक को ए में रख दिए और एक को बी में रख दिए। जब ए और बी में दोनों चले गए तो दोनों में दोनों को जोड़कर हमने सी में लिया, सी को प्रिंट कर दिए, फिर दोनों को माइनस करा कर सी में लिया, सी को फिर प्रिंट करा दिए, दोनों को इंटू करा कर सी में लिया, फिर सी को प्रिंट करा दिए। अंदर हमको जो है डबल कोट के अंदर हम ऐसा अपने अनुसार लिख सकते हैं एक डिस्क्रिप्शन के तौर पर, ठीक है। फिर ए डिवाइड बी दोनों का मतलब जो भाग है वो सी में स्टोर करा सी को प्रिंट कर दिए, फिर दोनों का जो रिमाइंडर निकाल कर सी रिमाइंडर निकाल कर सी में रख दिए और सी को प्रिंट कर दिए। जब हम इसको रन करते हैं, चलिए रन करके देखते हैं, एग्जीक्यूट कंपाइल एंड रन। देखिए कंपाइल एंड रन करें। अब हम मैं यहाँ पे 20 एंटर करता हूँ और 5 एंटर करता हूँ। जैसे 20 और 5 एंटर करा मैंने तो देखिए एडिशन क्या आ गया 25, सब्सट्रैक्शन क्या आ गया 15, मल्टीप्लिकेशन क्या आ गया 100 और डिवीज़न क्या आ गया 4 और रिमाइंडर आ गया 0। अब रिमाइंडर 0 इसलिए आ गया क्योंकि रिमाइंडर कुछ बचा ही नहीं था। फिर से मैं रन कर रहा हूँ, रिमाइंडर देख लेते हैं, बचा लेते हैं। यहाँ हमने 20 लिए और दूसरी वैल्यू हमने ले लिए क्या 3, एंटर करें। तो अब देखिए यहाँ पे जो 23 आ गया जोड़, उसका माइनस आ गया, फिर 17, दोनों का मल्टीप्लिकेशन जो है 60 आ गया, दोनों का डिवीज़न जो है वो क्या आ गया, सिक्स आ गया, मतलब एटीन तक गया और रिमाइंडर कितना बच गया, दो बच गया। तो ये हमको देखने को मिलता है यहाँ पे अर्थमेटिक जो बाइनरी ऑपरेटर है वो हमने यहाँ पे देखे। आई होप ये आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो है कौन कौन से ऑपरेटर के बारे में बात करी, सिंपल सिंपल हमने असाइन अर्थमेटिक ऑपरेटर के बारे में यहाँ पे बात करें, ठीक है। जो ऑपरेटर्स है उसके अंतर्गत अर्थमेटिक ऑपरेटर्स के बारे में बात करें, जिसके अंतर्गत हमने जो है Unary Operator, Binary Operator और यूनरी के अंतर्गत हमने इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, इंक्रीमेंट में भी प्री इंक्रीमेंट और प्री पोस्ट डिक्री पोस्ट इंक्रीमेंट देखे हैं। उसके बाद हमने डिक्रीमेंट ऑपरेटर देखे हैं जिसमें हमने प्री डिक्रीमेंट और पोस्ट डिक्रीमेंट की बात करें। उसके बाद हमने जो है बाइनरी ऑपरेटर्स के अंतर्गत देखे हैं एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और मॉड्यूलस। इन सभी को हमने एग्जाम्पल सहित यहाँ पे देखा है। आई होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। इसके अलावा आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और वीडियो पसंद भी आया तो भी कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं, कोई सजेशन है तो भी बता सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप शेयर कर सकते हैं।